दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं Urmilesh. गुजरात के मोरबी में जो घटना हुई, जो इतना बड़ा हादसा हुआ जिसमें 135 लोगों के अब तक मारे जाने की पुष्टि हुई है, 170 के आसपास लोगों को बचाया गया है किसी तरह, और अनेक लोग अस्पतालों में हैं, घायल हैं बुरी तरह। इस पूरी दुर्घटना कहो या मानव सृजित घटना कहो, हादसा कहो, जो भी आप कहो, इसके बारे में जिस तरह का अप्रोच, जिस तरह की सोच गुजरात के सत्ताधारी नेताओं, नौकरशाहों और देश के मीडिया, खासकर मेन स्ट्रीम मीडिया में दिखाई दे रही है, वो वाकई अफसोसनाक है। मैं अफसोसनाक इसलिए कह रहा हूं कि इस पूरे पहलू की जो भयावहता है, पहले उसको आप देखिए। मैंने इस पुल को देखा था वर्षों पहले भूकंप के दौरान, बल्कि भूकंप आने के कुछ दिन के बाद गुजरात की रिपोर्टिंग करने हम लोग जब गए थे तो एक पत्रकार के तौर पे मोरबी भी हम गए, जहां बताया गया था मुझे कि करीब दो ढाई सौ लोग वहां भी मारे गए थे। तो हमने देखा कि वो पुल दिखाया गया था हमें दूर से, तो बहुत ही खूबसूरत पुल है और ये अंग्रेज़ों के ज़माने में, जैसा कि सभी को मालूम है, बना था। लेकिन उसकी मरम्मत के बारे में और इस दुर्घटना के बाद ख़ास तौर पे जो पहलू अभी उजागर किए जा रहे हैं, उससे ऐसा लगता है कि वो जो कंपनी थी जिसको कि म्यूनिसिपैलिटी ने ठेका दिया था, वो भी किसी टेंडर के बगैर, वो भी किसी क्वालिफाई किए बगैर कि भाई वो कंपनी वाकई इस तरह के झूला ब्रिज, झूला पुल की मरम्मत कर सकती है, करने में वो दक्ष है या नहीं है, उसकी गुणवत्ता क्या है, उसकी क्वालिफिकेशन क्या है। अब जिस कंपनी को ये ठेका मिला था और बताते हैं कि बगैर किसी टेंडर के, वो कंपनी घरेलू जो यूज के सामान हैं उनका निर्माण करती है और मरम्मत करती है। शायद उसने इस तरह के बड़े पुल और वो भी नाजुक स्थापत्य या शिल्प पर बने हुए पुल को उसने कभी उसकी मरम्मत नहीं की थी, लेकिन मोरबू मोरबी के प्रशासन ने उसको ये बात सौंप दी, ये पूरा का पूरा जिम्मा सौंप दिया। अब सोचने की बात है कि इस पूरे पहलू को इस तरह बताया जा रहा है कि मानो इस दुर्घटना के लिए जो दोषी लोग हैं वो कौन है? कुछ क्लर्क है इस कंपनी के। वो सिक्योरिटी गार्ड वहाँ पर जो पोस्टेड था पुल पर, जिसने कि पंद्रह, बीस या पच्चीस लोगों को जाने के बजाय तीन सौ या चार सौ लोगों को जाने की इजाज़त दे दी, यानी उनको रोका नहीं। अरे भाई, जब आपने टिकट रखा है, जब आपने बहुत सारी चीज़ें इस तरह से छोड़ रखा है लोगों को, तो एक सिक्योरिटी गार्ड क्या करेगा? तो आखिर ये पुल जो मरम्मत के लिए छः महीने बंद था, अगर वो खोला गया तो बगैर सेफ्टी परमिशन के, सेफ्टी का जो एक क्लियरेंस होता है, उस क्लियरेंस के बगैर कैसे शुरू हो गया? आप कह रहे हैं कि कंपनी ने, जिस कंपनी को आपने ठेका दे रखा है, उस कंपनी ने ऑल ऑफ सडन इसमें आ, लोगों को जाने की परमिशन दे दी। ये कैसे संभव है? और इतना कैजुअली ले रहा है प्रशासन मोरबी का, और सरकार पूरा पल्ला झाड़ रही है, पूरा पल्ला झाड़ रही है, जैसे मानो उसका, उसकी कोई जवाबदेही नहीं है। अरे भाई, पुल आपका मोरबी में बना है और जिस नदी पर बना है वो नदी अब नदी नहीं रह गई है। जिन लोगों ने नदी में गिरे, नदी तथाकथित नदी में गिरे लोगों को बचाया है, रेस्क्यू ऑपरेशन किया है, उनका कहना है कि इतना गंदा पानी है उस उस नदी का, वो तेल और कीचड़ से भरी हुई नदी है। ऐसा लगता है कि पूरा का पूरा उसके पानी में तेल है, उसके पानी में कीचड़ है, गंदगी है। तो बहुत सारे लोग तो घुट घुट कर मर गए। जैसे लगता था कि उनका गला, उनका, उनकी उनकी सांस अचानक जो है, जैसे ही वो पानी में गिरे पुल से, वो उसमें फंस करके मर गए। बहुत लोगों को बचाया जा सका। ये रेस्क्यू ऑपरेशन करने वाले लोगों की, के अपने ऑब्जर्वेशन है। तो इसमें अगर देखा जाए, खैर नदी की बात छोड़ दीजिए, लेकिन जिस तरह से लोगों को अलाउ किया गया। और दोस्तों, गवर्नेंस का बेहतरीन मॉडल गुजरात को कहा जाता रहा है। ये 2012-13 से ही हम सुन रहे हैं और अब तो लगातार ही सुनते हैं। बेहतरीन मॉडल कहा जाता है कि डबल इंजन की सरकारें हैं विकास के लिए। डबल इंजन का मतलब जहां प्रदेश में और केंद्र में दोनों जगह सरकारें एक ही पार्टी की हों, यानी केंद्र में तो बीजेपी की सरकार है ही है, स्टेट में भी अगर बीजेपी की सरकार हो तो डबल इंजन सरकार हो जाती है। तो बेहतरीन जो गवर्नेंस का मॉडल अपने देश में है वो वही है, उन्हीं राज्यों में है जहां डबल इंजन है। अब ये अलग बात है कि सरकारी आंकड़े कुछ और कहते हैं। सरकारी आंकड़े केरल को नंबर वन बता रहे हैं हर विकास के हर पहलू पर, लेकिन जो वो कहते हैं, जो दावे करते हैं, हम उन पर आते हैं कि गुजरात गवर्नेंस का सबसे बेहतरीन मॉडल है, उत्तर प्रदेश उसके बाद है, फिर भी मध्य प्रदेश है, डबल इंजन की सरकारें यहीं हैं और भी कुछ स्टेट में है, कर्नाटक में है। लेकिन हमने कई जगह देखा है ऐसे प्रदेशों में कि जहाँ नारियल फोड़ा जाता है वहाँ सड़क टूट जाती है, जहाँ लोग चढ़ते हैं और हिलाते हैं वहाँ पुलिया का एक हिस्सा टूट जाता है। रेलवे ट्रैक पर भैंस या भैंसे के टकराने से वंदे मातरम ट्रेन का इंजन जो है वो वो टूट जाता है, पिचक जाता है। गुजरात में पुल मरम्मत हुआ, मरम्मत के बाद सेफ्टी का क्लियरेंस नहीं लिया गया। 20 या 25 लोगों को जाने के बजाय 400 लोगों को जाने की इजाजत मिल गई। पुल भर भरा कर गिर गया नीचे मोरबी में। ये कौन सा विकास का मॉडल है? कोई सरकार की जिम्मेदारी नहीं है, कोई जवाबदेही नहीं है। भाई नदी और पुल ये राज्य की जिम्मेदारी है। पुल और राज्य, पुल पुल जो है और नदी ये राज्य की जिम्मेदारी है। म्युनिसिपैलिटी राज्य की है, राज्य सरकार का उसमें पूरा का पूरा रोल है। और आप क्लर्क और बाबू और प्राइवेट कंपनी पर जिम्मेदारी छोड़ रहे हैं। क्यों ठेका मिला एक ऐसी कंपनी को जो अनक्वालिफाइड थी? आज अखबारों की जो रिपोर्ट छपी है और टेलीविजन में दिखाया जा रहा है, टेलीविजन तो डर डर कर दिखा रहा है, वो बाई चांस कभी दिखा देता है, लेकिन अंग्रेजी के कुछ अखबारों ने आज बेहतरीन रिपोर्टिंग की है और उसमें ये बात सामने आई है कि जो वायर, जो जो केबल था, जो जो तार थे जिन पर जो जिस पर वो झूला पुल लटका हुआ था, उनकी मरम्मत ही नहीं की गई इन छह महीनों में। और दो करोड़ में, ये भी लोग कहते हैं कि दो करोड़ में शायद वो हो भी नहीं सकती थी। मैं नहीं जानता, मैं एक्सपर्ट नहीं हूं, लेकिन जितने भी करोड़ में जितनी भी राशि उसमें लगनी थी उसे टेंडर करके आराम से सैंक्शन किया जा सकता था। लोगों की सुरक्षा का मामला था, एक पुल के वजूद का मसला था, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो कैसे कोई कहे कि ये पुल, ये झूला पुल जो गिरा है, जो ध्वस्त हुआ है, जो टूट कर नीचे आ पड़ा है, जिसमें इतने लोगों की जान चली गई, वो महज कुछ कर्मचारियों की जिम्मेदारी है। और सबसे बड़ा जो सवाल है, सबसे बड़ा सवाल कि राज्य के मुख्यमंत्री, पूरी कैबिनेट गुजरात में है, और संयोग देखिए कि भारत के सर्वशक्तिमान प्रधानमंत्री वो भी गुजरात में थे।
घटना के दो दिन बाद वो घटनास्थल पर पहुँचे। बहुत सारे कार्यक्रमों का उद्घाटन, लोकार्पण वगैरह वगैरह जारी था और जिस तरह वो पहुँचे उस पर हम बाद में टिप्पणी करेंगे अगर समय बचेगा तो। लेकिन हमारा ये कहना है कि भारी भरकम सरकार पूरे डबल इंजन की मशीनरी के होने के बावजूद आखिर मोरबी के पुल को इस तरह क्यों अकेला छोड़ दिया गया? कुछ कर्मचारियों के हवाले दावा किया जा रहा है कि जिम्मेदारी उनकी थी। तो कौन सी एक गवर्नेंस है जिसके बारे में कहा गया था 2012-13 में कि पूरे देश को हम गुजरात माॅडल पेश करेंगे? गुजरात model, Madhya Pradesh model, Uttar Pradesh model. अब देखा जाता है, खबरें आती हैं कि नारियल सड़क पर फोड़ा जाता है तो सड़क धंस जाती है, सड़क धंस जाती है। नए नए फ्लाईओवर बनते हैं, नए नए हाईवे बनते हैं, पता चलता है कि गाड़ी चलते हुए धंस जाती है, उसमें गड्ढे बन जाते हैं। और अब पुल चार पांच दिन पहले ही शुरू हुआ, मरम्मत के बाद, छह महीने की मरम्मत के बाद तो पुल ही ध्वस्त हो गया। कमाल है। तो किस तरह का ये गवर्नेंस है, ये एक समझने की बात है। और दोस्तों, इस पर मैं आपको एक बहुत आ, आ, एक एक एथेंटिक आंकड़ा पेश करना चाहता हूं। और दोस्तों, ये आंकड़ा है स्ट्रक्चर एंड इंफ्रास्ट्रक्चर इंजीनियरिंग नामक एक इंटरनेशनल जर्नल में छपा हुआ। इसकी रिपोर्ट के मुताबिक 1977 से 2017 के बीच, याद रखिए 1977 से 2017 के बीच में भारत में 2130 पुल या पुलों के हिस्से बनने की प्रक्रिया में, मरम्मत के दौरान या चालू हालत में गिर गए, मोरबी के पुल की तरह। आखिर भारत में इस कदर नए पुराने निर्माण का क्यों हाल होता है, क्यों ध्वस्त होते हैं? और अभी तो गुजरात पिछले 8-9 साल से पूरे देश के लिए विकास का मॉडल बना हुआ है। तो क्या ये विकास का जो मॉडल है ये वाकई एप्लीकेबल है पूरे देश के लिए? और इस तरह के पुल, फ्लाईओवर जो गिरते हैं उनकी चर्चा आमतौर पे तब होती है जब बहुत सारी जन क्षति हो चुकी होती है, बहुत सारे लोग मारे जा चुके होते हैं। दोस्तों, इन पर भारतीय जनता पार्टी जो मौजूदा सत्ताधारी दल है गुजरात में और केंद्र में, उसके नेता जब विपक्ष शासित राज्यों में कोई दुर्घटना हो जाती है तो उसका भारी बाबेला उस पर मचाते हैं। लेकिन अब जब गुजरात में लोग सवाल उठा रहे हैं तो वो बिल्कुल कह रहे हैं, अरे बिल्कुल आप गलत कर रहे हैं, आप पॉलिटिसाइज कर रहे हैं, ये चुनाव है इसलिए आप इस ऐसा कर रहे हैं। लेकिन मैं याद दिलाऊंगा 2016 में कोलकाता में कोलकाता कोलकाता में विवेकानंद फ्लाईओवर गिर गया था, 24 लोग मारे गए थे उसका हिस्सा, और पुल जो है मार्च में गिरा था, मई महीने में चुनाव होने थे। प्रधानमंत्री मोदी ने स्वयं बंगाल में जा जाकर इस मामले को जमकर इसका फायदा उठाया, अपनी पार्टी के लिए फायदा देने की कोशिश की और ममता बनर्जी और उनकी सरकार के खिलाफ इसे बड़ा मुद्दा बनाया। लेकिन आज आज वही भारतीय जनता पार्टी, वही भारतीय जनता पार्टी के सारे नेता अगियाए हुए हैं। अगियाए हुए हैं मतलब गुस्से में हैं, लाल हो रहे हैं गुस्से से कि विपक्ष जो है गुजरात के चुनाव में मोरबी को मुद्दा क्यों बना रहा है। और यही कारण है, यही कारण है कि जो देश के टेलीविजन चैनल हैं, अखबारों की तो बात छोड़िए, वहां तो थोड़ा बहुत बचाव अभी भी है, लेकिन देश के टेलीविजन चैनलों को, खासकर हिंदी चैनलों को, जिसके लोग, जिसको हिंदी हार्टलैंड में और गुजरात में भी काफ़ी देखा जाता है, उनमें कल से ही, दो तीन दिन से ही बल्कि <clears throat> लगातार ऐसे मुद्दे उठाए जा रहे हैं शाम की बहसों के दौरान, जिससे कि मोरबी का मुद्दा मुद्दा ही न बने। सवाल ये मोरबी का नहीं है, सवाल ये किसी एक स्टेट का नहीं है, किसी एक पार्टी का नहीं है, किसी एक चुनाव का नहीं है दोस्तों। सवाल यह है कि हमारे यहाँ कंस्ट्रक्शन को लेकर, हमारे यहाँ रिपेयर को लेकर, हमारे यहाँ मरम्मत को लेकर ये जो कैजुअल अप्रोच है प्रशासनिक अधिकारियों की, सरकारों की, उस पर कौन सोचेगा, कौन चिंता करेगा, जिससे कि इस देश के निर्दोष नागरिकों की इस तरह मौतें न हों। और ये मौतें क्या हैं? ये हत्या हैं, ये व्यवस्था जनित हत्याएं हैं जो मोरबी में हुई हैं। भूकंप के बारे में आप कह सकते हैं कि प्राकृतिक आपदा है, हालांकि उसके लिए भी बहुत सारे लोग मानते हैं कि मनुष्य जिम्मेदार है, मनुष्यता जिम्मेदार है, समाज जिम्मेदार है, जिस तरह का कंस्ट्रक्शन है, जिस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं, फिर भी वो प्राकृतिक आपदा है। लेकिन ये प्राकृतिक आपदा नहीं है जो मोरबी में हुई। तो इस तरह से डाइवर्ट करने का पूरा इंतजाम किया गया। अभी हाल ही में मैं कल देख रहा था टेलीविजन चैनल, सुकेश चंद्रशेखर, अब उसके एक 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 ऐसा फरेबी किस्म का आदमी जिसके बारे में बहुत सारी खबरें पहले ही आ चुकी हैं, उसके एक खत को लेकर, सुकेश चंद्रशेखर के किसी खत को लेकर जो जेल में है, उसके कथित खुलासे को लेकर मंगलवार की शाम हिंदी टीवी चैनलों का जो पूरा झगड़ालू मोहल्ला है, हिंदी चैनलों का झगड़ालू मोहल्ला जो शाम को जुट जाता है, उस पर खूब कौं कौं हुई। इतनी कौं कौं हुई कि लगा कि देश का सबसे बड़ा मुद्दा यही है जो आम आदमी पार्टी के नेताओं पर उसका जो आरोप है। पहली बार मुझे अरविंद केजरीवाल की वो का वो बयान मुझे लगता उपयुक्त लगा कि ये ये मोरबी से ध्यान हटाने के लिए ये पूरा का पूरा इशू उठाया गया है। आखिर टेलीविजन चैनल मोरबी से अचानक सुकेश चंद्रशेखर पर कैसे आ गए? सिर्फ इसलिए कि उनको निर्देश था, जाहिर है बगैर निर्देश के नहीं होता ये सब। और अचानक सारी चीजों के आगे सभी महत्वपूर्ण चीजों को छोड़कर वो सुकेश चंद्रशेखर पर टूट पड़े, उसके खत पे टूट पड़े, उसकी चिट्ठी पर टूट पड़े टूट पड़े, बगैर किसी प्रामाणिकता के, बगैर ये जाने कि आखिर उस चिट्ठी के पीछे क्या राजनीति है। और अगर सच है तो उसका भी इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। हम ये नहीं कह रहे हैं कि उसका इन्वेस्टिगेशन मत कीजिए, उसकी उसकी कोई अहमियत नहीं है खबर के खबर की दुनिया में। लेकिन मोरबी जहां 135 लोग मारे गए हैं, क्या उसकी कोई अहमियत अहमियत नहीं है कि हर शाम को टेलीविजन का झगड़ालू मोहल्ला जुट जाता है, कौं कौं करने लगता है किसी न किसी ऐसे मुद्दे को लेकर जो नॉन इश्यूज है, जो उतने बड़े इश्यूज नहीं है। अगर कुछ टेलीविजन चैनलों ने और अखबारों ने इस मुद्दे को भी नहीं सामने लाया होता कि किस तरह दो दिन बाद मोरबी पहुंचे माननीय प्रधानमंत्री को, जब मोरबी के सिविल अस्पताल ले जाया गया, उसके पहले अस्पताल का रंग रोगन हुआ, उसको पूरा एक तरह से रेड कारपेट जैसा एकदम उसका, ताकि प्रधानमंत्री जी का स्वागत किया जा सके, ऐसा ऐसा तो शायद ही कभी हमने देखा है, शायद ही कभी देखा है कि जहां सैकड़ों की संख्या में घायल पड़े हों, चीखें चीखें लोगों की आवाजें गूंज रही हों, चीख पुकार की, वहां अस्पताल का और स्टेट का प्रशासन लगा है कि कैसे अस्पताल को ऑल ऑफ सडन खूबसूरत बना दिया जाए, जो गुजरात के अस्पतालों की हालत वाकई नहीं है। बहुत बुरी स्थिति में गुजरात के हॉस्पिटल हैं, अगर अहमदाबाद के एक आध अस्पतालों को छोड़ दिया जाए तो। क्यों? क्योंकि हॉस्पिटल का, पूरे हेल्थ केयर का प्राइवेटाइजेशन इतनी इतना मैसिव है कि सरकारी फंड नहीं मिलता, और सरकारी जो फंड भी मिलता है वो कहाँ जाता है कोई नहीं जानता। बहरहाल हम आते हैं फिर मोरबी पर दोस्तों, कि अभी इस मानवीय मानव सृजित त्रासदी के बारे में जो कुछ कहा जा रहा है वो पुलिस इन्वेस्टिगेशन के आधार पर, वो <clears throat> जो सरकारी मुलाजिम हैं उनके उनके अपने अपने आकलन पर। माननीय प्रधानमंत्री जी वहां पर हाई लेवल मीटिंग कर चुके हैं मोरबी जाकर, हाई लेवल मीटिंग। लेकिन आश्चर्यजनक है कि इस घटना की अब तक कोई हाई लेवल इंक्वायरी सेटअप नहीं हुई। इतनी बड़ी घटना के होने के बावजूद अपेक्षा की जाती थी गुजरात सरकार से कि इसकी एक हाई लेवल इंक्वायरी सेटअप कराने में कराने के लिए पहल करे, और वो प्रशासनिक जांच नहीं हो सकती, वो पुलिस की जांच नहीं हो सकती। इस तरह के मामलों में, इस तरह के मामले में आमतौर पे एक हाई लेवल जुडिशियल कमीशन बैठाने की, कमेटी बैठाने की एक परंपरा रही है, और उसमें टेक्निकल जो एक्सपर्ट्स हैं वो भी कमेटी के मेंबर होते हैं। लेकिन गुजरात सरकार खामोश है, अभी तक हाई लेवल मीटिंग कर रही है, लेकिन हाई लेवल इंक्वायरी के बारे में बिल्कुल खामोश है। हैरत अंगेज है दोस्तों, और वो भी चुनाव से ऐन पहले। तो आज मोरबी पर इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।